हेलो गाइस हमारा सम्मर से बल वाटर पंप काम नहीं कर रहा है यह लगबग 600 फीट गहराई में है और यहाँ पर आप देख सकते हैं यह केबल इंक्लूडड़ है यहाँ पर कोई जोइंट वइंट नहीं है यह अंदर से अंदर गई हुई है अब हमारी मोटर वाक नहीं कर र रहा है चलिए देखते हैं यह हमारे समर से बल वाटर पंप का सेटप यहाँ पर इंपुट है और यहां से आउटपुट जा रहा है दो वाटर पंप लगाए गए हमारे घर में एक यहाँ पर आउटपुट और यहाँ पर भी एक आउटपुट है तो हम चेक करेंगे कि हमा stable water pump के अंदर से आ रही है अंदर से included से आ रही है यहाँ पर कोई भी current variant नहीं होता यह जो आप देख रहे है wiring यह output current है यहाँ से output होता है इसके अंदर से relay on होती है contactor on होता है यहाँ से out होता है out होते ही इस motor को working point मिलता है तो हो क्या रहा है हमारे जो amperes है वो बहुत ही ज्यादा हाई दिखा रहे हैं इस wiring पे तो हम पहले बता देते हैं आपको यह है आर यह है वाई यह है बी आर रेड वाई येलो बी ब्लू यहां पर यह तीन प्रोरेटी काम करते हैं फर्स्ट सेकेंड थर्ड यहां पर 240 वोल्ट इज काम करता है डबल फेज यहां पर 440 वोल्ट काम करता है डबल फेज और यहां पर 440 वोल्ट काम करता है डबल फेज इस तरह से वर्क करता है थ्री फेज कनेक्शन इस तरह से जैसे मेरी अंगुलिया चल रही है इस तरह से कुछ वर्क करता है जो हम अलग वीडि पर चाहिए होगा इस तरह का जिसमें एक लाइट है ज़रूरी नहीं है प्लाइट वाला यूज ले कैसे भी आपको इसाब यूज ले सकते हैं इसे में पहले शोर्ट सर्कुट करके दिखाता हूं तो आपको कुछ साउंड सुनाई दे रहा होगा यहां पर क्या है क्या है तो तो पहले मैं क्या करूँगा इसके एक जो रेड वाला वाइर है इस पर में जोरेंट रखूंगा धीके यहां पर जो को रेड वाला है इस पर मैं connect करूँगा इस वायर को जरूर नहीं है काला भी लगा सकते हैं और में एक blue पर लगाऊंगा तो आप देख सकते हैं यहाँ पर short circuit current दिखा रहा है ठीक है तो इसे हम सही मानिया गलत अब मैं क्या करूँगा यह जो blue ये जो blue ये येलो वाला है पीला इस पर मैं अगर लगाता हूं तो यहाँ पर कोई भी show नहीं हो रहा और मैं अगर blue पर लगाता हूं तो अच्छे से show हो रहा है ठीक है यहां पर शो नहीं हो रहा है मैं फिर से पीले पर लगा करके ब्ल्यू पर लगाता हूं तो यहां पर कोई भी शो नहीं हो रहा है और अगर मैं इसे इस साइड में लगाता हूं रेड में तो भी कोई शो नहीं हो रहा है तो गलत कौन सा वायर हुआ पीला वाला दोस्त यह जो वायर है यह हमारे समर सेबल के अंदर से फॉल्ट है जहां दोस्तो या तो यह तूट गया है अंदर से या पंप की वाइंडिंग में से अलग हो गया है या कुछ भी हो सकता है पंप की वाइंडिंग में से भी अलग हो सकता है पंप के जहां पर यह पिला वाला जोइं वो भी अलग हो सकता है या अगर आपके summer sable के अंदर कहीं पर joint आपने double cable लगाई है यानि के joint करके cable लगाई है वहां से भी wiring खिट सकती है तूट सकती है क्योंकि boring की motor होती है काफी weight होता है तो कभी कबार क्या होता है क्या होता है गर्मी सरदी की वज़े से हल्का सा झ्छोल आ जाता है मतलब लाटक जाता है थोड़ा सा और तो उसकी वज़े से भी शाइद केबल तूट सकती है या फिर आपके पंप में मिस्टेक हो सकती है यह देखिए यहां पर शोट बता रहा है जब इस तरह से zero show होता है मतलब पूरा zero नहीं 006 इस तरह से show होता है अगर पूरा zero show हो रहा है तो short circuit है और 006 या कुछ reading बता रहा है numbers बता रहे हैं तो इसका मतलब हमारा pump over cable है इस तरह से बता रहा है और यहां पर भी बताना चाहिए मतलब इसमें बता रहा है show इसमें भी बताना चाहिए जैसे हम यहां पर इसमें लगाएंगे तो भी बताना चाहिए और इसमें लगाएंगे तब भी बताना चाहिए तब तो हमारा working अच्छा है लेकिन यहां पर आप देख सकते हैं यह बिलकुल फिरी बता रहा है ये मीटर आप कोई सा भी यू लग सकता है आपको हम एक और तरीका बताएं दूसरी वीडियो में कि आप बलब से भी ये चीज चेक कर सकते हैं जरूरी नहीं आप मीटर से ही चेक करें लेकिन मीटर से ये पता जरूर चलता है कि हमारी मोटर जल गई है या सही है वो चीज हम बलब से अच्छे से नहीं समझ पाते तो गाइस आप लोग समझ चुके होंगे ये जो वायर है ये फिरी है अंदर से जल गया है तूट गया है या वाइंडिंग में से खराब हो गया है ये दो वर्क कर रहे हैं ये वर्क नहीं कर रहा है तो दोस्तो अब जब समझ से बिल निकले गी तो उस समय हम आपको बताएंगे कि कहां पर मिस्टेक है चलिए बाई बाई इस चीज को समझ गए होंगे आप लोग